नमस्कार दोस्तों बहुत स्वागत आपका और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ येर ग्रेट के बारे में ये पतंजली आईरवेद लिमिटेड का उत्पाद है और प्रैस की बात करें तो 95 रुपे है 15 ml के इसे आप पतंजली चिकिचाले आरोगी के अंदर से पर्चेस कर सकते हैं और ओनलाइन भी मंगवा सकते हैं आई दोस्तों जानते है ये इर ग्रेट कानों से जड़ीवी समस्याओं में किस तरह से इफेक्टिव है और इसको यूज़ करने का सही तरीका क्या है ये दवा आईरिवेदिक इंग्रेडियन्ट से बनी है इसमें सुदर्सन, ब्रेंगराज, दतुरा, नीम, मेथी, तुलसी, हल्दी और अपमार्ग जैसे गटक है दोस्तो इयर ग्रीड कानों से जड़ीवी समस्याओं में काफी इफेक्टिव है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है ये दवा कानों में इनफेक्शन, कानों में दरहद और कम सुनाई देना जैसी समस्या में लाबकारी है अगर कानों में पस आता है, खुजली की समस्या है तो भी ये उसमें परभावी है ये दवा कानों में अंदरू निसूजन को दूर करती है और सीटी बजना जैसी आवाज आती है उसमें भी परभावी है दोस्तों, उमर के साथ में 12-15 समस्या अधिकतर लोगों में देखी जाती है लेकिन आप पहले से कानों की देकरे करते है एर गरीट का इस्तिमाल करते है तो इस तरह की दिक्कत आपको नहीं होगी तो आई दोस्तों बात कर लेते हैं कि इयर ग्रीट को आपको किस तरह से इस्तिमाल करना है सबसे पहले आप अपने हाथों को अच्छे से धोले ताकि आथों में इन्फेक्शन ना हो जब आप इसे इस्तिमाल करें तो ये भी ध्यान दे कि परभावी तेस्ता सुखा हुआ हो अगर नाहने के बाद में कान में पानी वगरा है तो फिर आप इसे सुखने के बाद में यूज करें आप इसे दिन में दो से तीन बार कान में स्प्रे कर सकते हैं दोस्तो इसका यूज external ही होता है इसलिए आप इसे मुल या नाट को नहीं चुएं इससे यूज करने के बाद भी आप अपने आथों को अच्छे से धोलें लगाने के बाद भी आप अपने आथों को मुल नाक या आँक को नहीं चुएं यसे दोस्तों ये आयरुवेधिक मेडिसिन है इसलिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है लेकिन अगर आपको कानों से जुड़ी हुई कोई गंबीर समस्या है तो आप इसका यूज नहीं करें और डॉक्टर की सलाले तो दोस्तों उमिद करता हूँ कि आपको अमारे द्वारा दीगे जानकारी अच्छी लगी होगी जुड़े रहने के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को प्लेस करें ताकि मेडिसिन समंदी और स्वास्ते समंदी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें